गलत तरीके से अभध्र भाशा में जगा जगा पर पार्लिमेंट के अंदर उनको संबोधित करते हैं और जो बेज़ती उन्होंने इस देश की सारी संस्थाओं को करी की करी हैं सतर साल से जो ये करते आ रहे हैं उसका जवाब है हाँ मैं भी चौकीदार हूँ क्योंकि इनको किसी को एक ऐसा प्रधान मंत्री सूट नहीं करता जो की वाके में दिल से, दिमाग से, प्रेड़ना से, जीवन की उनकी अगर आप देखें पूरे जीवन से इस देश के लिए एक चौकीदार के रूप में ये हमारा सौभाग्य है कि वो वहाँ बैठे हैं इनको चौकीदार सूट नहीं करता, इनको खुली छूट चाहिए, चौकीदार नहो तो जो मर्जी कर ले इस चीज का जवाब है, मैं भी चौकीदार हूँ हम सब उनके साथ सिरफ कंदे से कंदा मिलाकर नहीं, दिल से दिल मिलाकर खड़े हैं मुझे लगता है, आप लोगों ने मुझे चुनकर पारलिमेंट में भेजा तो मैं चंदीगड के लिए चौकीदार हूँ और बाकी देश में हर उस इंसान के साथ खड़ी हूँ जो इस चौकीदारी में भागीदार है मानिय परणानमंत्री का मज़ाप उड़ाने का प्रयास किया था और चौकीदार कशब इसमाल करते समय उन्होंने ऐसा प्रयास किया था कि जैसे कोई ऐसा व्यक्ति पर बैठा है जो डिजर्व नहीं करता कुछ और नहीं करता लेकिन आज जो उनके पक्ष में सारे देश में वादावन बना है आज हर व्यक्ति में सूस कर रहा है कि मैं भी चौकीदार हूँ और उसी अभ्यान का शुबरम परस्व अमानिय प्रधानमंत्री जी अलग लग स्थानों पर करेंगे मैं समझता हूँ कि इस भावना का हर व्यक्ति में आना कि मैं भी चौकीदार हूँ चाहे वो महले में रहने वाला आदमी है चाहे एड्रोकेट है चाहे डॉक्टर है चाहे टेशन है कोई भी कहीं भी है तो अगर वो अभ्यान चलता तो उसके दो लाब है एक तो निग्रानमी पूरी होती है और दूसरा जो देश के प्रधानमंत्री ने कहा मैं चौकीदार हूँ और उसके साथ जब सारा देश खड़ा है तो मैं समझता हूँ कि यह अपनी आप में श्री नरेंदर मोदी जी के नेत्रितों में लोगों का विश्वाश व्यक्त करने का चुनाव से लगवग महिना पहले का भ्यान चुरू हो गया है मैं एक बात और कहके बात समाप कर रहा हूं किरन खेट जी ने भी सारी बात कही है तोपी मैं भी चौकीदार हूँ का प्रारम आज किया है सांसर भी पूर सांसर भी परदेश देख शाम बैठे है चौकीदार के आप में एक चीज़ और भी होती है वह होता है लट जिससे व हमारे आसपास के जो भी मैं वो शब्द का इस्तमाल तो नहीं करूंगा हूं के लिए वाजु पार्लिमेंटरी होगा जो देश के हितका चंडिगर के हितका संग्रक्षन नहीं कर पा रहे हैं आज तोपी 19 मई को लट और फिर 5 साल लट बरसाकरम सब को ठीक करेंगे बहुत बात को कहा कि आपने एक तरह के जो ऐसे वर्ग को उसके ऊपर आपने अप्शब्द बोले हैं तो वो सारे वर्ग के साथ वो खड़े हैं क्योंकि वो वर्ग सिरफ एक वो वर्ग नहीं है जो आपकी दुकान की आपके घर के बार की रखवाली करता है एक चौंकीदार जो है वो हमारे देश के अंदर हर व्यक्ति का अपने अपने भाग के अंदर एक चौंकीदारी है अपनी अपनी चौंकीदारी सब लोग संभाल लें इसके इसी सही देश का कल्यान होगा इसी सही सब का बला होगा और एक बात और जो आपने बात कही बिल्कुल सही कही है कॉंग्रस ने चौकीदार का पमान करने का प्रयास किया भारतिय जंता पार्टिय ने हर चौकीदार का सम्मान करने का प्रयास किया देश का प्रधान मंतरी सांसद पूर्व सांसद मंतरी जब सब चौकीदार मान रहे ह तो मुझे लगता है जिन्हों ने चौकिदार का पमान करने का प्रयास किया था आज वो भी अपने घर में गरतन ज्याका आकर सोच रहे होंगे कि हम क्या कर बैठे हैं इस तक अब भदर भाषा यूज करके वफ़णायρί किसी पार्टी का नहीं होता है जो जो भाषा सी मिलग ची shaping को तैयार है पहले कि इक मनस्त से लिए देखेमन करने कि आपना करई तो पहले को और पूछे की उप Just क्शास की लगा वैंग सहर बारक के साथ नहीं है ना इसलियीए हमारी जब उधर वादियों के उपर हमला होता है उधर वादियों को मारा जाता है तो यें के पेट में दर्द क्यूं होती है यह क्यों उसी समय bolना शुरू करते हैं ये क्यों कहते हैं कि भाई कितने आजमी थे कितने लोग मरें ये चीज के लिए आप देखिए कि देश को कहीं पे कमजोर दिखाने की कोशिश जो है ये विपक्ष और खास तोर के उपर कांगर्स के लोग ये करते रहें और किसी भी चीज का ये जो कोई अबद्र भाशा है उ लेकिन सबसे पहले जो है इस चीज की शुरुवात इन के ही जो है धर से होती है और कंदेलीर इा थे कैमरा देख लुट हैوسित पुर्षिए को हुदेगी डुना है ख कि ख दिए पदर नहीं पे आपका है नहीं जर्गी हो जो प्रणादी जी के स्रक्षन में जो कारे कर रही है उस कारे के नमित जीन नोकरी मेड़ गई ना ना दुझे भी दोनो चलनगे तिन नहीं होंगे डोंट वरी सारे क्यों नहीं एक दुझे देनाल किया है मैं देखिए ये सवाल आप टेली फून पे और सब लोग का एक ही इसका जवाब है को ये जवाब है कि हमारे तीनों का जो नाम है केंद्रिय कार्याले के पास है केंद्रिय कार्याले जिसको कमल का फूल देंगे जिसको भी देंगे उसके साथ सब लोग चलेंगे ये बात आपको सब ने इंडिविजुली भी बोली है collectively भी बोल देते हैं आप उसको record भी कर सकते हैं छाप भी सकते हैं बार बार वही सवाल आता है मुझे लगता है कि इस विशे को इस पे विराम देना चाहिए यह party का निरने होगा जो निरने होगा सब को हम लोग एक सिपाही की तरह काम कर रहे हैं हम को कहेंगे जमीन पर बैठ जाएंगे हम को कहेंगे यह काम करो वो करेंगे नहीं करेंगे तो दूसरी तरफ बैठने तो उदर बैठ जाओ हम सब लोग party के लिए अपना वफादारी से काम करने के लिए सब लोग तयार है देखिए एक जो पुराने अतीज से हम कुछ भी चीजों को हर कोई व्यक्ति भी सीखता है हर कोई व्यक्ति आगे बढ़ता है कहीं पे जिन लोगों का ऐसा कारिय था और जो फॉर्चुनेटली आज वो हमारे सिस्टम से बाहर है तो मेरे को लगता है कि वो आंडे वाले जो पार्टी है वो अलग हो चुकी आप सब लोग आप सब लोग